नमस्कार, मैं विष्णु नारायण The Bihar Mail के लिए। दुनिया बड़ी विविध है। यहाँ जब हम रामगढ़ में आए हुए हैं तो एक तिलकुट की स्टोरी तो कर ही रहे थे, साथ साथ हम जिस घर में रुके हुए हैं वो हमारे काशी हिंदू विश्वविद्यालय के मित्र कुंदन मुंडा का घर है। ये कुंदन की दादी आपको सामने दिखाई पड़ रही होंगी और दादी को तो दिखाना था ही, दादी से जो बतकही करनी थी सो करनी ही थी। दादी, उम्र कितनी है आपकी दादी?
का कते हेतै गो?
पता भी नहीं है दादी को, मतलब उनकी उम्र। खैर, जो चीज़ खास तौर से मुझे दिखानी थी दादी के, दादी जो काम कर रही थी, दादी यहाँ पर चावल फटक रही हैं। ये दो तीन सोप इनके इर्द गिर्द हैं और एक चीज़ जो खास तौर से मुझे जिस चीज़ ने आकर्षित किया वो यहाँ एक तरीके से ये एक मापक यंत्र है, जो भी कह लें एक, आप इसको, इसको, इसका क्या नाम है दादी, इसको क्या बोलते हैं, ये क्या है ये?
ई अथी सीता चावल।
हाँ। नहीं नहीं, ये ये क्या चीज़ है ये?
ई पहिला पहिला।
इसको बोलते हैं पैला।
हाँ।
और ये ये लगभग मुझे लग रहा है कि पीतल का बना हुआ एक है। आ, ये ये कितने का है?
दूध
जैसे इसमें कितना वजन आ जाता है, कितना चावल आ जाता है?
चावल आता है एक किलो चावल धरता है।
एक किलो चावल आता है।
हाँ।
अच्छा, ऐसा जैसा ये मापक यंत्र है, ऐसा आपके पास और मापक यंत्र है, छोटा बड़ा, इससे बड़ा भी होता होगा ना?
हाँ छोटो है बड़ो हो बेचे आया।
सब सबका अलग अलग नाम रहता है कि एक ही नाम है, पहला ही सबको बोलते हैं?
नहीं नहीं दूसर दूसर शेर नाम रहता है।
अच्छा।
छोटा शेर रहता है बड़ा शेर रहता है।
हम्म हम्म, हम्म।
इतना गो गो।
अच्छा, इसको आप पहला बोलती हैं?
जानलो ई पहला बोल।
ये पहला बोलती हैं। तो ये आ, मैं अपने दर्शकों के लिए बता दूं कि ये मैं ल, जब मोतिहारी और बेतिया, पश्चिमी और पूर्वी चंपारण के इलाके में घूम रहा था तो वहाँ भी एक ऐसा ही हमें खासतौर से, और ये ऐसा है कि आप अगर आपके घर में ज़रूरत है चावल धान या किसी भी चीज़ की, तो उसके बाद आप एक किलो मांग लें किसी के घर में, बाद में लौटा दें।
हाँ। हाँ।
तो ये एक वो तरीके से मापक यंत्र है जो पहले के ज़माने में चला करता था। अब धीरे धीरे चूँकि तमाम तरह की वेइंग मशीन आ गई हैं तो ये सारी चीज़ें अब ख़त्म हो गई हैं। दादी ये पकड़िए माइक, अपना नाम फिर से बताइए हमारे दर्शकों के लिए।
हम हम अपन नाम हमरो लखनी।
हाँ। हाँ। लखनी।
हाँ।
उम्र नहीं बताएंगी?
उम्र हम जानबे नहीं कर।
<laughs> उम्र जानवे नहीं करते हैं। हाँ, लगभग अस्सी साल की उम्र तो होगी ही इनकी, कम से कम देख करके तो हमें ये अंदाज़ा लग रहा है, उससे अधिक या थोड़ी कम हो।
हाँ। हाँ हाँ।
आ, मगर ये इस उम्र में भी देख रहे हैं कि आमतौर पे जो शहरी महिलाएं होती हैं वो अपना काम नहीं करती हैं, तो दादी यहाँ पर सुबह से उठ करके काम में लगी हुई हैं और यहाँ पर ये यहाँ पर चावल फटक रही हैं। और इस चावल का नाम भी बताइए हम लोगों के लिए, हमारे दर्शकों के लिए। चावल का नाम मालूम है आपको? ये हालाँकि उसना है।
एक ठो ना यार उसना है।
हाँ ये उसना चावल है, एक अरवा चावल होता है और एक उसना चावल होता है।
हाँ। हाँ।
तो उसना हुआ चावल स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छा माना जाता है, नहीं?
ये उसना हाँ।
आप भी यही वाला खाती हैं चावल?
यही खाता है बाबू।
यही खाते हैं।
हाँ, खाएगा का?
अच्छा ये बताइए कि आपका आपका नैहर कहाँ है?
हमको रामगढ़।
अच्छा रामगढ़ में ही नैहर है आपका।
हाँ हाँ रामगढ़ के हैं?
और ससुराल? ससुराल?
ससुराल बड़का बड़का का ना सियासी बस्ती।
बड़का काना, सियासी बस्ती।
हाँ।
तो बड़का काना एक रेलवे स्टेशन भी है खास तौर से बहुत मशहूर और बहुत बड़ा रेलवे स्टेशन बंगाल के रास्ते में पड़ता है झारखंड में। और यहाँ जब दादी मिल गई तो हम एक तरीके से कहिए कि लोभ संवरण नहीं कर पाए कि जो चीज़ हमने देखी खास तौर से इसको पैला बोलते हैं। तो ऐसे और मापक यंत्र हैं जो चारों तरफ़ उनकी मान्यता है। पहले और हुआ करती थी, अब धीरे धीरे वो सारी, सारे यंत्र, मापक यंत्र इतिहास की चीज़ें हो रही हैं। तो इतिहास की चीज़ों को भी आर्काइव करने की the Bihar mail की कोशिश है। तो यहाँ जब हमें दादी मिल गई और उसना चावल मिल गया साथ साथ ये दो तीन सूप मिल गए तो हमने सोचा कि ये हम आपको भी दिखा दें। अब आप क्या कर रहे हैं, इसमें भरिए जरा एक बार। ये देख रहे हैं कि ये भर भर गया धीरे धीरे और ये एक किलो हो गया, नहीं?
हाँ।
अब ये इसको एक किलो को डाल देंगे इसमें।
हाँ।
ठीक है। तो ये ये तो ये पहले का प्रोसेस था, पहले तामी और पैला और शेर बता रही हैं। शेर को, एक शेर को अगर मानेंगे तो कितना किलो का एक शेर होगा?
मने शेर में छोटा इतना गो शेर ले लिया नी तो हाँ तो हियाँ हियाँ देभ हियाँ देभक बाबू।
अच्छा शेर किलो से छोटा होता है। हम्म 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 हम्म।
चार सेर तो एक पैला हतो।
अच्छा चार शेर में एक पैला मतलब एक किलो।
एक पैला। हाँ।
तक आप लोगों ने देखा कि दादी के पास एक पैला तो वहाँ पड़ा ही हुआ है। अब ये हालाँकि हमने वीडियो ख़त्म कर दिया था, फिर भी उसमें जोड़ लेंगे। और ये शेर है, बाघ और शेर वाला नहीं, ये एक पाव वज़न है, जो कहावत हम सुनते थे कि टके शेर भाजी, टके शेर खाजा, अंधेर नगरी चौपट राजा तो वो जो कहानी आप सुनते थे वो यही शेर है। तो इसी शेर में वज़न से भाजी और खाजा एक ही भाव का बिकता था किसी राज में। तो उस राज को लेकर के मखौल और खिल्ली उड़ाई जाती है और उसका ज़िक्र बयां किया जाता है। तो यहाँ एक छोटा यूनिट है, वो बड़ा वाला यूनिट रखिएगा, वो वो इनके बगल में रखिए दादी, इसके बगल में। हाँ और इस, इसमें से डालिए तो ये देखिए तो ये ऐसे ऐसे करके अभी एक शेर डला है इसमें, अब ये दूसरा शेर जा रहा है इसके भीतर, और ऐसे ऐसे जब चार शेर चले जाएँगे इसके भीतर, चार शेर कि तीन शेर?
चार सेर।
चार शेर, चार शेर मिलकर के एक किलो हो जाएगा। एक शेर और पड़ेगा अभी इसमें से, इस झोले के भीतर से निकाल करके, और ये अब जाकर के ये एक किलो हुआ, है ना? तो ये ये देखिए तो ये चीज़ हमें आपको दिखानी थी ख़ास तौर से। तो ये यहाँ पर छोटा शेर है और ये छोटा एक तरीके से पहला है जो एक किलो वज़न का है। तो ये पहले के यूनिट्स थे जिस पे ख़ास तौर से इनका मापना होता था तो जब हमें ये चीज़ दिखी तो हमने आपको दिखाई। The Bihar mail के लिए विष्णु नारायण, बहुत धन्यवाद।